रूत का घर बसाने की नौमी की चेष्टा। अध्याय तीन। एक दिन उसकी सास नोमी ने उससे कहा, बेटी, मैं तुम्हारे लिए एक ऐसा घर क्यों ना बसा दूं जिससे तुम्हारा कल्याण हो जाए। देखो, बोआज जिसकी नौकरानियों के साथ तुम रह चुकी हो, हमारा संबंधी है। वह आज शाम को खलियान में जौ की ओसावन करेगा, इसलिए सान पर सुगंधित इत्र लगा लो और अपने अच्छे से अच्छे वस्त्र पहनकर खलियान चली जाओ। लेकिन जब तक वह खा पी ना ले तब तक यह ध्यान रखना कि वह तुम्हें पहचान ना पाए। फिर जब वह सोने के लिए लेटे तो वह स्थान अच्छी तरह देख लेना जहां वह लेट गया है। तब तुम उसके पास जाकर और उसके पांव उघाड़ कर वहीं लेट जाना। वह तुम्हें बताएगा कि तुम्हें क्या करना चाहिए। उसने उत्तर दिया, आप जैसा कहती हैं मैं ठीक वही करूँगी। तब वह खलियान गई और उसने ठीक वैसा ही किया जैसा उसकी सास ने उससे कहा था। जब खाने पीने के बाद बोआज प्रसन्नचित्त था तो अनाज के ढेर के पीछे सोने चला गया। तब रूत धीरे धीरे आई और उसके पाँवों को उघाड़ कर वहीं लेट गई। आधी रात को बोआज चौंक उठा। उसने मुड़कर अपने पाँवों के पास एक स्त्री को लेटे हुए देखा। उसने पूछा, तुम कौन हो? तब उसने उत्तर दिया, मैं आपकी दासी रूत हूँ। अपने वस्त्रों का छोर अपनी दासी पर फैला दीजिए, क्योंकि आप मेरे संबंधी हैं। आपको हमारी भूमि का उद्धार करने का अधिकार है। उसने कहा, बेटी, प्रभु तुम्हें आशीर्वाद दे। तुम धनी या निर्धन युवकों के पीछे नहीं दौड़ी और अब तुमने अपने प्रेम का अधिक स्पष्ट प्रमाण किया। बेटी, अब तुम नहीं डरो। तुम जो कुछ मांगोगी मैं वह सब तुम्हारे लिए करूंगा, क्योंकि नगर के सब लोग जानते हैं कि तुम एक साध्वी स्त्री हो। यह सच है कि तुम्हारा संबंधी होने के नाते मुझे तुम्हारी भूमि का उद्धार करने का अधिकार है, परंतु एक दूसरा व्यक्ति है जो मुझसे अधिक तुम्हारा निकट का संबंधी है। रात को यहीं रहो। यदि वह कल तुम्हारी भूमि का उद्धार करना चाहेगा तो ठीक है, उद्धार करे, किंतु यदि वह तुम्हारी भूमि का उद्धार करना नहीं चाहेगा तो जीवंत ईश्वर की शपथ मैं तुम्हारी भूमि का उद्धार करूंगा। तुम प्रातःकाल तक यहीं पड़ी रहो।
वह प्रातःकाल तक उसके पाँवों के पास ही पड़ी रही और उसी समय उठी जब कोई किसी को पहचान नहीं सकता था, क्योंकि बोआज ने सोचा कि किसी को यह पता न लग पाए कि वह स्त्री खलियान में आई थी। बोआज ने कहा, अपनी ओढ़नी फैलाओ। ओढ़नी फैलाने पर उसने उसमें आधा मन जौ डाल दिया और उसे उठाकर उसके सिर पर रख दिया। इसके बाद वह नगर गई। जैसे ही वह अपनी सास के पास आई, उसने उससे पूछा, क्या हुआ बेटी? तब उसने उसे वह सब सुनाया जो उस व्यक्ति ने उसके साथ किया था और कहा, यह कहते हुए कि तुम्हें खाली हाथ अपनी सास के पास नहीं जाना चाहिए, उसने मुझे आधा मन जौ दिया। सास ने कहा, बेटी, जब तक पता नहीं चले कि क्या होगा, तुम चुप रहो। वह आदमी तब तक चैन नहीं लेगा जब तक वह आज यह मामला तय न कर दे। बोआज को उद्धार का अधिकार। अध्याय चार। बोआज नगर के फाटक के पास जाकर वहां बैठ गया। उद्धार करने का वह अधिकारी संबंधी भी वहां पहुंचा जिसके विषय में बोआज ने कहा था। बोआज ने कहा, भाई आओ यहाँ बैठो। वह आकर वहीं बैठ गया। फिर उसने नगर के नेताओं में दस को बुलाकर उनसे कहा, आप भी यहाँ बैठिए। बोआज ने उन लोगों के बैठने पर उस उद्धार करने के अधिकारी संबंधी से कहा, नौमी जो मोआब देश से लौट आई है, हमारे संबंधी एलीमेलेक की ज़मीन बेचना चाहती है। इसलिए मैंने यह विचार किया कि तुम्हें उसके बारे में बताकर तुमसे कह दूं कि यहाँ बैठे हुए लोगों और प्रजा के नेताओं के सामने तुम उसे मोल ले लो। यदि तुम उसका उद्धार करना चाहते हो तो करो, और यदि तुम उद्धार नहीं करना चाहते हो तो मुझे बताओ, जिससे मुझे तुम्हारी इच्छा मालूम हो जाए, क्योंकि तुम्हारे सिवा किसी और को उद्धार करने का अधिकार नहीं है। तुम्हारे बाद मेरा अधिकार है। उसने उत्तर दिया, हाँ, मैं उसका उद्धार करूँगा। इस पर बोआज ने कहा, जिस दिन तुम नौमी से यह भूमि लोगे, उसी दिन तुम्हें उस मृतक की विधवा पत्नी मोआबीन रूत को भी अपनाना होगा, जिससे उस जमीन पर उस मृतक का नाम भी बना रहे। यह सुनकर संबंधी ने कहा, यदि ऐसा है तो मैं उसका उद्धार नहीं करूँगा, नहीं तो मेरी अपनी विरासत को हानि पहुंचेगी। तुम उद्धार करने का अधिकार ले लो, क्योंकि मैं उद्धार करने में असमर्थ हूँ। प्राचीन काल में इज़राइल में उद्धार और विनिमय को सुदृढ़ करने की यह प्रथा थी कि मनुष्य अपना जूता उतार कर दूसरे को दे देता था।
इज़राइल में किसी भी बात को सुदृढ़ करने की यह प्रथा थी। इसलिए जब उस संबंधी ने बोआज से कहा कि उसे तुम ही खरीद लो, तो उसने अपना जूता उतार दिया। इस पर बोआज ने नेताओं और अन्य सब लोगों से कहा, आज आप इस बात के साक्षी हैं कि मैंने नोमी के हाथों से एलीमेलेक, किलियोन और महलोन का सारा भूभाग खरीद लिया है। इसके साथ ही मैंने महलोन की विधवा मोआबीन रूत को भी अपना लिया है, जिससे मैं उस मृतक के दैभाग पर उसका नाम इसलिए बनाए रखूं कि मृतक का नाम उसके संबंधियों और उसके नगर के न्यायालय में नहीं मिटे। आज आप इस बात के साक्षी हैं। इस पर फाटक पर एकत्रित सब लोगों और नेताओं ने कहा, हाँ, हम इस बात के साक्षी हैं। प्रभु ऐसा करे कि वह स्त्री जो तुम्हारे घर आ रही है रहेल और लेआ के समान हो, जिन दोनों ने इज़राइल का वंश चलाया था। तुम एफ्राता में फलो फूलो और बेतलेहम में तुम्हारी कीर्ति बढ़े। प्रभु की कृपा से इस युवती से उत्पन्न होने वाली संतान द्वारा तुम्हारा घर और उस पेरेस के घर जैसा बन जाए जो यूदा के यहाँ तोमर से उत्पन्न हुआ था। बोआज का रूत से विवाह। बोआज ने रूत को अपनी पत्नी के रूप में अपनाया। बोआज का उससे संसर्ग हुआ। प्रभु की कृपा से रूत गर्भवती हो गई और उसने पुत्र प्रसव किया। स्त्रियों ने नोमी से कहा, धन्य है प्रभु, उसने अब आपको एक उत्तराधिकारी दिया है और उसका नाम इज़राइल में बना रहेगा। वह आपको नया जीवन प्रदान करेगा और बुढ़ापे में आपका सहारा होगा, क्योंकि आपकी बहू ने उसे जन्म दिया है। वह आपको प्यार करती है और आपके लिए सात पुत्रों से भी बढ़कर है। नौमी ने शिशु को अपनी छाती से लगा लिया और उसका पालन पोषण किया। पड़ोस की स्त्रियों ने यह कहते हुए शिशु का नाम रखा, नौमी को पुत्र उत्पन्न हुआ है। उन्होंने उसका नाम ओबेद रखा। वही दाऊद के पिता यिशै का पिता है। पेरेस की वंशावली। पेरेस की वंशावली इस प्रकार है। पेरेस हेस्त्रोन का पिता था, हेस्त्रोन राम का, राम अमीनादाब का, अमीनादाब नहशोन का और नहशोन सलमोन का। सलमोन बोआज का पिता था, बोआज ओबेद का, ओबेद यशै का और यशै दाऊद का।
स्तोत्र ग्रंथ अध्याय 119। मैं कपटी व्यक्तियों से घृणा करता हूँ, तू ही मेरा आश्रय और ढाल है, मुझे तेरी प्रतिज्ञा का भरोसा है। दुष्टों, मुझसे दूर हटो, मैं अपने ईश्वर की आज्ञाओं का पालन करूँगा। अपनी प्रतिज्ञा के अनुसार मुझे संभाल और मैं जीवित रहूँगा। मुझे अपनी आशा से निराश ना होने दे, मुझे संभाल और मेरा उद्धार हो जाएगा। मैं तेरी संहिता का मनन करता रहूँगा। जो तेरी संहिता से दूर भटकते हैं तू उनका तिरस्कार करता है, क्योंकि उनका कपटपूर्व व्यवहार व्यर्थ है। पृथ्वी के सब दुर्जनों को तू कूड़ा करकट समझता है, इसलिए मैं तेरे नियमों को हृदय से चाहता हूँ। तेरे सामने मेरा शरीर आतंक से कांपता है, मुझे तेरे निर्णयों का भय बना रहता है। मैंने न्याय और धार्मिकता का आचरण किया है, मुझे मेरे अत्याचारियों के हाथ ना पड़ने दे। अपने सेवक की सुख शांति की रक्षा कर, जिससे घमंडी मुझ पर अत्याचार ना करें। तेरी मुक्ति और तेरी न्यायसंगत प्रतिज्ञा की पूर्ति के लिए मेरी आंखें तरसती रहती है। अपनी सत्य प्रतिज्ञता के अनुरूप अपने सेवक से व्यवहार कर और मुझे अपनी संहिता की शिक्षा प्रदान कर। मैं तेरा सेवक हूँ, मुझे विवेकशील बना और मैं तेरे आदेशों का ज्ञान प्राप्त करूँगा। प्रभु, हस्तक्षेप करने का समय आ गया है। तेरी संहिता का उल्लंघन किया जाता है। सोने, परिष्कृत सोने की अपेक्षा मुझे तेरी आज्ञाएं अधिक प्रिय है। मैं तेरे सभी नियम न्यायसंगत मानता और असत्य के सब मार्गों से घृणा करता हूँ। संत मार्कुस का सुसमाचार अध्याय 4। बोने वाले का दृष्टांत। ईसा किसी दिन समुद्र के किनारे शिक्षा देने लगे और उनके पास इतनी भीड़ इकट्ठी हो गई कि वह समुद्र में एक नाव पर जा बैठे और सारी भीड़ समुद्र के तट पर बनी रही। उन्होंने दृष्टांतों में उन्हें बहुत सी बातों की शिक्षा दी। शिक्षा देते हुए उन्होंने कहा, सुनो, कोई बोने वाला बीज बोने निकला।
बोते बोते कुछ बीज रास्ते के किनारे गिरे और आकाश के पक्षियों ने आकर उन्हें चुग लिया। कुछ बीज पथरीली भूमि पर गिरे, जहां उन्हें अधिक मिट्टी नहीं मिली। वे जल्दी ही उग गए क्योंकि उनकी मिट्टी गहरी नहीं थी। सूरज चढ़ने पर वे झुलस गए और जड़ न होने के कारण सूख गए। कुछ बीज कांटों में गिरे और कांटों ने बढ़कर उन्हें दबा दिया, इसलिए वे फल नहीं लाए। कुछ बीज अच्छी भूमि पर गिरे, वे उगकर फले फूले और तीस गुना या साठ गुना या सौ गुना फल लाए। अंत में उन्होंने कहा, जिसके सुनने की कान हो वह सुन ले। दृष्टांतों का उद्देश्य। ईसा ने अनुयायियों और बारहों ने एकांत में उनसे दृष्टांतों का अर्थ पूछा। ईसा ने उत्तर दिया, तुम लोगों को ईश्वर के राज्य का भेद जानने का वरदान दिया गया है। बाहर वालों को दृष्टांत ही मिलते हैं, जिसे वे देखते हुए भी नहीं देखें और सुनते हुए भी नहीं समझें। कहीं ऐसा ना हो कि वे मेरी ओर लौट आए और मैं उन्हें क्षमा प्रदान कर दूं। बोने वाले के दृष्टांत की व्याख्या। ईसा ने उनसे कहा, क्या तुम लोग यह दृष्टांत नहीं समझते? तो सब दृष्टांतों को कैसे समझोगे? बोने वाला वचन बोता है। जो रास्ते के किनारे हैं, जहां वचन बोया जाता है, ये वे लोग हैं जिन्होंने सुना है, परंतु शैतान तुरंत ही आकर यह वचन ले जाता है जो उनके हृदय में बोया गया है। इस प्रकार जो पथरीली भूमि में बोए जाते हैं, ये वे लोग हैं जो वचन सुनते ही उसे प्रसन्नता से ग्रहण करते हैं, किंतु उनमें जड़ नहीं है और वे थोड़े ही दिन दृढ़ रहते हैं। वचन के कारण संकट या अत्याचार आ पड़ने पर वे तुरंत विचलित हो जाते हैं।
दूसरे बीज कांटों में बोए जाते हैं। ये वे लोग हैं जो वचन सुनते हैं, परंतु संसार की चिंताएं, धन का मोह और अन्य वासनाएं उनमें प्रवेश कर वचन को दबा देती है और वह फल नहीं लाता। जो अच्छी भूमि में बोए गए हैं, ये वे लोग हैं जो वचन सुनते हैं, उसे ग्रहण करते हैं और फल लाते हैं, कोई तीस गुना, कोई साठ गुना, कोई सौ गुना।